साथियों, जय जवान, जय किसान, मैं आपका रवि आजाद। साथियों, आप सबको जानकारी है कि हरियाणा की खट्टर सरकार ने उन्नीस सौ तिरासी PTI को पद से बर्खास्त कर दिया था, उनको घर भेटा दिया था। लेकिन हमारे सभी PTI भाई बहनों ने आंदोलन का रास्ता पकड़ा और वो पिछले 600 दिन से आंदोलन पर हैं। आप सब देखते हैं प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पर हमारे PTI भाई बहन अनिश्चितकालीन धरने पर बैठे हैं। हरियाणा के मुख्यमंत्री खट्टर साहब, हरियाणा के शिक्षा मंत्री उनको वादा कर चुके थे, कमिटमेंट कर चुके थे कि हम आपको शिक्षा विभाग में समायोजित करेंगे, लेकिन उसके बावजूद भी वही ढाक के तीन पात। आज 9 जनवरी को सभी PTI साथी अपनी नौकरी की बहाली की मांग को लेकर के कि या तो नौकरी लेकर के आएंगे और या फिर हमारी लाशें आएंगी, अपने परिवार सहित, बच्चों सहित किसान आंदोलन की तर्ज पे शिक्षा मंत्री के आवास का घेराव करने के लिए और वहीं डेरा डालने के लिए, पक्का मोर्चा लगाने के लिए यमुनानगर पहुंचे हैं। उन्होंने पक्का मोर्चा लगा दिया है यमुनानगर में। मेरी हरियाणा के सभी युवा साथियों से यह अपील है कि वो इस मुहिम को सोशल मीडिया पे ताकत दें और यमुनानगर और यमुनानगर के आसपास के जो जिले हैं, हमारे सभी किसान भाई और युवा साथी इन PTI भाई बहनों की मदद करें। गेस्ट टीचर वहां पहले से ही धरने पर बैठे हैं, PTI के साथ में ड्राइंग टीचर भी हैं। तो साथियों, मेरी सबसे अपील है, इन भाइयों का सहयोग करें, इनको इनकी नौकरी दिलवाने के लिए हम सरकार पे दबाव बनाएं और हरियाणा की खट्टर सरकार, हरियाणा के शिक्षा मंत्री और यमुनानगर प्रशासन को हम स्पष्ट चेतावनी देना चाहते हैं कि हम सब इनके साथ हैं, इनके साथ किसी तरह की छेड़छाड़ ना की जाए, नहीं तो फिर आप अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहें। और कल 10 दिसंबर को हम भी PTI साथियों के धरने पर अपने साथियों के साथ आएंगे और इनका समर्थन करेंगे। साथियों, सरकार गिर चुकी है, सरकार सबको बेचना चाह रही है, सबको बेरोजगार करना चाहती है, सब मिलकर के लड़ेंगे तो सबको न्याय मिलेगा। इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।